हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही यूट्यूब चैनल LGR study में। दोस्तों, जैसा कि मेरे द्वारा कल शाम में ही आप लोगों को बताया गया कि आईटीआई में एडमिशन के लिए थर्ड राउंड का यहां पर जो है मैरिट लिस्ट जारी कर दिया गया है। लेकिन दोस्तों, बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट के माध्यम से ये बोल रहे थे कि sir third round merit list को डिटेल में समझा दीजिए, क्या-क्या उसमें जानकारी दिया गया है, क्या-क्या हम लोगों को करना होगा, सारा जानकारी डिटेल में समझा दीजिए। तो दोस्तों, हमने आप लोगों को समझा देना उचित समझा। और दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको थर्ड राउंड से संबंधित जितना भी थर्ड राउंड मैरिट लिस्ट जारी किया गया उससे संबंधित जितना भी दोस्तों जानकारी है सभी डिटेल में आपको बताने वाले हैं। जैसे कि बहुत सारे स्टूडेंट का कहना है सर गया और जहानाबाद का नाम इस लिस्ट में क्यों नहीं है। बहुत सारे स्टूडेंट का दोस्तों आपका दो दो जगह तीन तीन जगह पे आपका Roll no शो कर रहा है उस मैरिट लिस्ट में, तो उन लोगों को क्या करना होगा, किस दिन जो है आपको जाना होगा काउंसलिंग के लिए, किस दिन आपको जाना बेहतर होगा, है ना, सभी का एडमिशन हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, सारा जानकारी आज के इस वीडियो में हम आपको डिटेल देने वाले हैं। हो सकता है वीडियो थोड़ा लंबा हो जाए, लेकिन दोस्तों वीडियो लंबा से मतलब नहीं है, आपके जानकारी के लिए ही मैं वीडियो बना रहा हूँ। और दोस्तों एडमिशन का सवाल है तो आप सारा जानकारी जो है आपके पास तो होना ही चाहिए, इसीलिए दोस्तों इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी के निशान को जरूर दबा दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों इस चैनल के माध्यम से हम, हम आईटीआई संबंधित सभी जानकारी आप लोगों तक हम हंड्रेड परसेंट जानकारी पहुँचाते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों अब देख लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों कुछ ऐसे भी स्टूडेंट हैं जिसको अभी तक दोस्तों पता भी नहीं होगा कि आपका जो है जारी हुआ कि नहीं हुआ, या फिर आप कैसे डाउनलोड करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अपना मैरिट लिस्ट डाउनलोड करने के लिए आपको जो है आपके अपने किसी भी क्रोम ब्राउज़र या फिर किसी भी ब्राउज़र में आपको क्या कर लेना है, आपको जो है जो बीसीईसी बोर्ड का ऑफिशियल वेबसाइट है B C E C E board dot Bihar dot G O V dot in, इसको ओपन कर लेना, जैसा कि हम ओपन कर चुके हैं। और यहाँ पर दोस्तों इस वेबसाइट के ओपन होने के बाद यहाँ पर आप आ जाएंगे लेटेस्ट अपडेट में, और लेटेस्ट अपडेट वाला जो सेक्शन है दोस्तों उस सेक्शन में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है दोस्तों आपका जो है सोलह तारीख को जो है आपका जो है जो ये आपका मैरिट लिस्ट जारी कर दिया गया है। तो इस पर जैसे आप क्लिक कीजिएगा तो मैरिट लिस्ट आपका डाउनलोड हो जाएगा। तो चलिए हम आपको डाउनलोड कर लेते हैं। यहाँ पर जैसे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं डाउनलोड का ऑप्शन आया, डाउनलोड पे दबा देंगे तो आपका देख सकते हैं कि दोस्तों मेरा क्या है, यहाँ पर आपका मैरिट लिस्ट जो है डाउनलोड हो गया है और यही दोस्तों आपका मैरिट लिस्ट है। तो चलिए अब सबसे पहले हम जो है इसमें दिए गए सभी जानकारी को डिटेल में समझने का काम करते हैं। यहाँ पर हम जो है सबसे पहले दोस्तों आप डाउनलोड कर लीजिएगा। डाउनलोड करने के बाद डाउनलोड करने के बाद जो सबसे पहला जो प्रोसेस होगा दोस्तों वो होगा कि आप इसको क्या कीजिएगा, किसी भी आपका पीडीएफ व्यूअर में खोल लीजिएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं हम एडोब में खोले हुए हैं, तो किसी भी पीडीएफ व्यूअर में खोल लीजिएगा। खोलने के बाद इस पे दोस्तों जैसे इसको खोलिएगा तो आपको बता दें कि तब जो है पीडीएफ व्यूअर में देखने के बाद आपको सारा जानकारी जो है डिटेल में मिल जाएगा। सबसे पहली बात तो ये दोस्तों आपका लिस्ट बहुत ही लंबा है, मतलब अड़तीसों जिला का इसमें जो है सभी स्टूडेंट का Roll no दिया गया है। मतलब जितने भी स्टूडेंट हैं, सभी स्टूडेंट जितने भी आपका जितने स्टूडेंट का सिलेक्शन हुआ है, सभी स्टूडेंट का Roll no दिया गया है डिस्ट्रिक्ट वाइज। तो इतना आपको खोजना बहुत ही क्या होगा दोस्तों, कठिनाई होगा, बहुत ही कठिन यहाँ पर आपको जो है परिश्रम करना पड़ सकता है। तो इसके लिए आपको क्या करना है दोस्तों, आपको कुछ नहीं करना है, ये आपको पता करना है कि आपका सिलेक्शन हुआ कि नहीं। तो सिर्फ यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सर्च बटन है कि यहाँ पर क्या दोस्तों सर्च बटन है। सर्च बटन में आप क्या कीजिएगा, <clears throat> क्लिक करिएगा और वहाँ पर अपना Roll no क्या कर दीजिएगा, ये कर दीजिएगा, सर्च कर दीजिएगा। तो आपका सिंपली जो दोस्तों क्या हो जाएगा, शो हो जाएगा। चलिए हम एक आपको सर्च करके भी दिखा देते हैं, ठीक है। तो आप जो है समझ जाइएगा कि कितना जो है यहाँ पर आपका जो है ये सिलेक्शन हो पाया कि नहीं हो पाया। तो देखिए यहाँ पर आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पर जो है हम यहाँ पे सर्च कर देंगे अपना Roll no. तो चलिए यहाँ पर हम दोस्तों एक स्टूडेंट का Roll no यहाँ पर हम टाइप कर देते हैं। टाइप करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना होगा, सिंपली आपको जो है सर्च कर देना होगा। तो आपका सिंपल जो है आपका जो है रिजल्ट जो है आपका आया कि नहीं आया शो कर जाएगा। देखिए यहाँ पर हम एक स्टूडेंट का Roll no यहाँ पर हम टाइप कर दिए हैं। टाइप करने पर के बाद यहाँ पर दोस्तों हम सर्च कर देंगे। सर्च करने के बाद आप देख सकते हैं कि उस स्टूडेंट का Roll no यहाँ पर हाईलाइट हो गया। तो हाईलाइट हो गया तो इसका मतलब है दोस्तों कि आपका सिलेक्शन हो गया, मतलब आपका जो है थर्ड राउंड मैरिट लिस्ट में आपको काउंसलिंग के लिए बुला लिया गया। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो ऐसे ही दोस्तों आप लोग अपना भी क्या कीजिएगा, Roll no सर्च कर दीजिएगा। तो सर्च करने के बाद यहाँ पर आपका जो है शो हो जाएगा। तो समझ लीजिए आप बहुत सारे स्टूडेंट है कि दो दो तीन तीन जगह पे उसका शो हो रहा है। और दोस्तों एक बात और यहाँ पर क्लियर कर दे, जो जहानाबाद और जो गया के स्टूडेंट है, जहानाबाद और जो गया के स्टूडेंट है, उन लोगों के लिए दोस्तों यहाँ पर एक जानकारी हम दे दें कि उन लोगों का दोस्तों जो है जहानाबाद और गया में सीट खाली नहीं था बॉयज़ के लिए, इसीलिए इस लिस्ट में जहानाबाद और गया का कोई भी दोस्तों Roll no जारी नहीं किया गया है, क्योंकि दोस्तों जहानाबाद और आपका जो गया है उसमें बॉयज़ के लिए कोई सीट खाली नहीं, हाँ गर्ल्स के लिए सीट खाली है तो गर्ल्स वाले का दिया गया है। आप नीचे में जो है जो भी गर्ल्स स्टूडेंट है सर्च करेंगे तो उसका आ जाएगा। तो जहानाबाद और जो गया के स्टूडेंट है उनको दोस्तों क्लियर हो गया होगा। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर, ऐसे ही आप लोग दोस्तों अपना भी सर्च कर सकते हैं। अब देख लेते हैं कि आपको जानकारी क्या क्या जो है इसमें आपको दिया गया है। तो इसके लिए दोस्तों आपको सिंपली कुछ भी नहीं करना है, आपको आ जाना है सबसे ऊपर। सबसे आप डिटेल में हम जानकारी को समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं, अंत तक बने रहिएगा तो सारा जानकारी आपको भी दोस्तों मिल जाएगा। कहीं भी आपको बुआने की ज़रूरत नहीं है या फिर दिमाग पच्ची करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप लास्ट तक बने रहिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं कार्यक्रम से संबंधित आवश्यक सूचना। ये सूचना दोस्तों आपको अवश्य जान लेना चाहिए, जो कि तृतीय काउंसलिंग से संबंधित है। यहाँ पर बोला जा रहा है कि औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान प्रवेश परीक्षा ITICAT 2019 के पूर्व प्रकाशित विज्ञापन संख्या आपका दिया गया इतना के क्रम में है ना, पात्रता प्राप्त अभ्यर्थी सर्वसाधारण।
संबंधित संस्थानों को सूचित किया जाता है कि औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान प्रतियोगिता प्रवेश परीक्षा ITICAT 2019 के आधार पर संपन्न द्वितीय चक्र ऑनलाइन काउंसलिंग के आधार पर नामांकन, इसके बाद उसका दोस्तों जो है उपरांत, नामांकन के उपरांत द्वितीय काउंसलिंग के उप, नामांकन के उपरांत यानी कि उसके बाद जितना भी दोस्तों आपका एस सी पाठ्यक्रम में नामांकन के लिए उपलब्ध रिक्तियों के लिए है ना, यहाँ पर जो है आपका आवंटन हेतु जो ITICAT 2019 में सम्मिलित जिस अभ्यर्थी ने उपरोक्त विज्ञापन के आलोक में दिनांक पाँच ग्यारह दो हज़ार उन्नीस से बारह ग्यारह दो हज़ार उन्नीस की निर्धारित अवधि में तृतीय काउंसलिंग में भाग लेने हेतु ITICAT 2019 के मेगा सूची के पात्रता प्राप्त अभ्यर्थी ने अपना जो अपना ऑनलाइन विलिंगनेस फिल किया था दोस्तों, सबमिट किया है। दोस्तों आपको बता दें कि जितना भी सीट खाली था उसके प्रति पाँच तारीख से लेकर के बारह तारीख के बीच में जितना भी स्टूडेंट जो है ऑनलाइन विलिंगनेस फिल किए थे उन लोगों के लिए ही यहाँ पर दोस्तों आपका क्या किया गया, तृतीय काउंसलिंग के लिए पात्रता प्राप्त है। वही लोग तृतीय जो है काउंसलिंग के लिए पात्रता प्राप्त है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है बोला जा रहा है कि वैसे अभ्यर्थी के लिए उपलब्ध रिक्तियों के विरुद्ध काउंसलिंग निम्नवत कार्यक्रम के अनुसार आयोजित होगी। आप मेघा सूची में है ना आपका दिया जा रहा है कि उम्मीदवारों के Roll no मेघा क्रमानुसार आपका रो वाइज रो वाइज अंकित है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो अब सबसे पहली जो आप यहाँ पर जो जानकारी है महत्वपूर्ण आपको हम बता दें कि आप लोग जो है कैसे चेक करेंगे अपना इतना जो है बुआनी की वैसे देखिए डिस्ट्रिक्ट वाइज दिया गया है, जैसे आप देख सकते हैं कि पटना डिस्ट्रिक्ट का सबसे ऊपर है, तो वैसे दोस्तों सभी डिस्ट्रिक्ट का दिया गया है। तो जैसे मान लीजिए कि हम एक स्टूडेंट का अगर यहाँ पर बात किया जाए तो उसके आधार पर अगर आपको समझाने की कोशिश करें हम, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पटना डिस्ट्रिक्ट का जो आपका डी क्यू कोटा वाला है उसका Roll no यहाँ पर तीन स्टूडेंट है। इसके बाद पटना डिस्ट्रिक्ट का जो दोस्तों एस एम क्यू कोटे का जो स्टूडेंट है उसका दो Roll no है, तो दो दो स्टूडेंट का उसमें है। तो आप देख सकते हैं कि जो कि डी क्यू वाले स्टूडेंट है, जो डी क्यू वाले उसको यहाँ पर बोला जा रहा है। यहाँ पर आप गौर से देखिएगा तो आपको पता चलेगा कि Patna date and time of interview, दोस्तों एक इंटरव्यू आपको जो है लिया जाएगा। तो जो भी पटना स्टूडेंट के होंगे, पटना जिला के होंगे, उसको तेईस ग्यारह दो हज़ार उन्नीस को जो डी क्यू कोटा में होंगे उनको तेईस ग्यारह दो हज़ार उन्नीस को यहाँ पर जो है दस बजे वहाँ पर जो है पहुँच जाना है इंटरव्यू के लिए। अब दोस्तों अब इंटरव्यू से संबंधित अगर आप लोगों को विशेष जानकारी चाहिए, इंटरव्यू में क्या-क्या पूछा जाएगा नहीं पूछा जाएगा, सारा जानकारी अगर चाहते हैं तो आप जो है कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए कि सर इंटरव्यू के बारे में भी बता दीजिएगा, तो हम वहाँ पर आपको इंटरव्यू के बारे में एक स्पेशल डिटेल से आपको बता देंगे ताकि आपको इंटरव्यू में कोई दिक्कत वहाँ पर नहीं होगा। तो जैसे आप देख सकते हैं कि जो डी क्यू कोटा वाला पटना के स्टूडेंट जो ये तीन Roll no है, ये, ये तीनों Roll no जाएंगे उतना तेईस ग्यारह दो हज़ार उन्नीस को इंटरव्यू के लिए। इंटरव्यू के बारे में आपको डिटेल जानकारी चाहिए तो वीडियो में लिख दीजिए, हम एक स्पेशल वीडियो इस पर बना देंगे, क्योंकि आपको एग्जाम वहाँ पर इंटरव्यू में दिक्कत नहीं होना चाहिए। इसके बाद आपका जो है जो आपके एस एम क्यू कोटे वाले तेईस ग्यारह दो हज़ार उन्नीस को भी दोस्तों उनको भी इंटरव्यू के लिए जाना है। अगर आप मान लीजिए कि यू आर में आपका है, यू आर रैंक यानी फिर जिसको हम है ना आप अनरिजर्व्ड रैंक <coughs> बोलते हैं, उसमें आपका देखिए अनरिजर्व में बहुत सारा स्टूडेंट है, तो बहुत सारा स्टूडेंट है, तो ये सभी स्टूडेंट को दोस्तों तेईस ग्यारह दो हज़ार उन्नीस को ही इंटरव्यू के लिए दोस्तों क्या करना है, जाना है दस, दस बजे तक, ठीक है, तेईस ग्यारह दो हज़ार उन्नीस को। अब बहुत सारे स्टूडेंट का क्या दोस्तों यहाँ पर एक Confusion हम दूर कर दे कि दो दो जगह पे Roll no शो कर रहा है। सभी जानते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट का हम आपका भी देखे हैं कमेंट, तो वो बोल रहे हैं कि सर मेरा दो दो जगह पे जो है Roll no शो कर रहा है। तो एक तो दोस्तों आपको बता दे, एक आपका अनरिवाइज्ड में शो कर रहा होगा, एक कहाँ शो कर रहा होगा दोस्तों, अनरिवाइज्ड में शो कर रहा होगा, और एक आपके कैटेगरी में जो आपके जैसे मान लीजिए एक आपका अनरिवाइज्ड में शो कर रहा होगा, यानी कि जो जनरल रैंक है उसमें शो कर रहा होगा। दूसरा दोस्तों आपके जैसे मान लीजिए कि आप बीसी कैटेगरी से है, बीसी से, तो एक आपका बीसी वाला लिस्ट में भी होगा और एक आपका अनरिवाइज्ड वाला जो है लिस्ट में भी होगा। तो अब आपको जो है क्या करना चाहिए, मतलब क्या करना चाहिए, इसका मतलब है कि अब देखिए जो अनरिवाइज्ड वाला होगा, अगर आपका अनरिवाइज्ड वाला में है, इस वाला सेक्शन में है और इस वाला में भी है, तो अब आपको क्या करना है। और इसमें दोस्तों आप देख सकते हैं कि तेईस तारीख को जाना है, अनरिवाइज्ड वाले में आपका Roll no है और उसके अनुसार तेईस ग्यारह दो हज़ार उन्नीस को दस तारीख को दस बजे तक आपको इंटरव्यू के लिए जाना है। और जो आपका जैसे मान लीजिए कि यहाँ पर बीसी रैंक है, तो बीसी वाला में आपको जो है देख सकते हैं कि चौबीस ग्यारह को जाना है। तो अब आपको किस दिन जाना बेहतर होगा, किस दिन आप जाएंगे तो आपके लिए फ़ायदा होगा, या फिर किस दिन आपको जाना चाहिए। तो दोस्तों आपको बता दें कि आपके लिए जो सबसे फ़ायदेमंद होगा, अगर आपका अनरिवाइज्ड में यहाँ पर इसमें अगर कहीं भी Roll no शो कर रहा है और इसमें भी Roll no शो कर रहा है आपके अपने कैटेगरी में, जैसे आप मान लीजिए कि बीसी से हैं तो बीसी में भी शो कर रहा है, तो सबसे ज़्यादा बेहतर होगा कि आप अनरिवाइज्ड वाले दिन यानी कि तेईस तारीख को ही पहुँच जा जाइए, चौबीस तारीख को आपको जाने की ज़रूरत नहीं है। क्योंकि देखिए इसमें आपको फ़ायदा क्या होगा, क्योंकि अगर आप तेईस तारीख को जाते हैं तो वहाँ पर बहुत सारा सीट खाली रहेगा, और अगर तेईस तारीख को नहीं, आपका चौबीस तारीख को भी हो जाएगा, चौबीस तारीख को भी हो जाएगा और तेईस तारीख को भी हो जाएगा। तो आप चाहे तो तेईस तारीख को भी जा सकते हैं या नहीं तो आप चौबीस तारीख को भी जा सकते हैं, लेकिन जाना जो दोस्तों बेहतर होगा वो होगा आपका तेईस तारीख को ही, यानी कि जनरल कैटेगरी में आपका जो आया है, जनरल में आपका उतना रैंक है तो अच्छा रैंक होगा, तो इसलिए आपका आया हुआ है। तो तेईस तारीख को ही आपको जाना दोस्तों क्या होगा, बेहतर होगा, क्योंकि आप उस दिन आप जो है जाएंगे तो एक दिन पहले गए आप और एक दिन पहले गए तो वहाँ पर आपका जो है जो ये होगा आपका अच्छा अच्छा ट्रेड खाली रहेगा। तो तेईस तारीख को आप लोग जल्द चले जाइए, यानी कि जो अनरिवाइज्ड में भी शो कर रहा है और आपके अपने या फिर बीसी है, ओबीसी है, सी एस टी किसी में भी शो कर रहा है, तो आप अनरिवाइज्ड वाले दिन ही दोस्तों क्या कर लीजिए, चले जाइए। दो दो जगह पे शो करना कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, ये आप दोस्तों समझ गए, ठीक है। अब जो नीचे आप लोगों को कुछ इंस्ट्रक्शन दिया गया है, महत्वपूर्ण जानकारी जो है दिया गया है, इसको हम दोस्तों देखने की कोशिश करते हैं। आप लोग जो है वीडियो के लास्ट तक जो है बने रहिए। सभी हम यहाँ पर आपको जो है डिटेल में जानकारी यहाँ पर देने वाले हैं, क्योंकि ये सब जानकारी रहना आपको क्या है बेहद ज़रूरी है, नहीं तो इंटरव्यू में दोस्तों आप लोगों को दिक्कत आ सकता है। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि कुछ जानकारी यहाँ पर जो है, यहाँ पर जो आवश्यक सूचना है वो दिया गया। बहुत सारे स्टूडेंट बोल रहे थे कि सर सभी का एडमिशन होगा क्या, तो दोस्तों आपको बता दें कि Roll no बहुत स्टूडेंट का जो है वो जारी कर दिया गया है, उतने स्टूडेंट का जो है एडमिशन नहीं हो पाएगा। जैसे मान लीजिए कि बीस हज़ार स्टूडेंट का जो है आपका Roll no जारी कर दिया गया है, लेकिन बीस हज़ार का एडमिशन नहीं होगा। क्यों? क्योंकि दोस्तों बता दें कि जितना सीट था, मान लीजिए कि दस हज़ार सीट खाली था पूरे बिहार के अंदर, अगर दस हज़ार सीट खाली था तो दस हज़ार में से दोस्तों आपको बता दें कि सीट खाली था दस हज़ार और Roll no जारी किया गया है बीस हज़ार, डबल Roll no जारी किया, जितना सीट खाली था उससे डबल जारी किया गया। क्यों? ताकि चौथा रैंक, चौथा दोस्तों मैरिट लिस्ट अब जारी नहीं किया जाएगा, जितना भी एडमिशन होना होगा इसी में हो जाएगा। तो दस हज़ार बच्चे फिर भी क्या हो जाएंगे, छट जाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि क्लियरली लिखा आ रहा है कि इस प्रकाशन में अंतर्निहित उम्मीदवारों को नामांकन की गारंटी नहीं है। आपको क्लियर जूम करके हम आपको दिखा देते हैं कि आपका जो दूसरा नंबर जो आपका यहाँ पर सूचना उसमें बताया गया कि इस प्रकाशन में अंतर्निहित उम्मीदवारों को नामांकन की गारंटी नहीं है। अब गारंटी नहीं है क्यों, आप समझ गए, क्योंकि डबल Roll no जो है यहाँ पर आपका जो है जारी कर दिया गया। अगर डिटेल में आप देखा जाए तो लिखा जा रहा है कि प्रत्येक कोटि की सीटों की है ना कुल स्वीकृति संख्या से अधिक उम्मीदवारों को साक्षात्कार के लिए संभाव्य अनुपस्थिति को ध्यान में रखकर है ना मेधा सूची में सम्मिलित किया गया है। जो आपका संभावना के आधार पर, जैसे मान लीजिए एक सौ सीट किसी भी कास्ट में खाली है, एक सौ मान लीजिए एक हज़ार खाली है, तो अगर एक हज़ार का ही अगर दोस्तों क्या किया जाता, लिस्ट में नाम जारी किया जाता, तो हो सकता है कि कुछ स्टूडेंट नहीं भी जाता, और हो ऐसा हुआ भी दोस्तों, कुछ स्टूडेंट जो है नहीं भी जाता। और दोस्तों आपको बता दें तो इसलिए आपका समझ गए कि सभी स्टूडेंट का एडमिशन नहीं होने जा रहा है, आधा स्टूडेंट का ही एडमिशन होगा। तो किसका होगा, जो पहले पहुंचेगा, जिसका जिसको पहले, जैसे मान लीजिए कि आपका तेईस तारीख से लेकर के आपका दो तारीख तीन तारीख तक आपका चलने वाला है काउंसलिंग, तो तेईस तारीख को ही अगर सभी सीट भर जाता है तो चौबीस तारीख को अगर नहीं होगा, या नहीं तो दो तीन दिन में, तेईस तारीख, इसके बाद आपका चौबीस तारीख, इसके बाद पच्चीस तारीख, तीन दिन में अगर सारा सीट भर जाता है तो आगे का कार्यक्रम दोस्तों क्या कर दिया जाएगा, स्थगित कर दिया जाएगा। बहुत सारे स्टूडेंट दोस्तों ऐसे हैं कि जिसका एडमिशन हो चुका है, जिसका एडमिशन जो है हो चुका है, वो अपना ट्रेड और कॉलेज चेंज करवाने के लिए विलिंगनेस फील किए थे, लेकिन फिर भी दोस्तों बहुत सारे स्टूडेंट बोलते हैं कि सर हमें अब जो है चेंज नहीं करना है, क्योंकि जो पहले का हमें ट्रेड है वही रखना है। तो उस लोगों को क्या करना चाहिए, उस लोगों को दोस्तों बता दें कि अगर आप जाते हैं काउंसलिंग में, इंटरव्यू के लिए जाते हैं, तो आप फिक्स है कि आपका ट्रेड चेंज हो ही जाएगा। तो अगर आप चाहते हैं कि आपका जो है नहीं चेंज हो, तो इसके लिए दोस्तों आपको बता दें कि आप जो है इंटरव्यू में नहीं जाइएगा तो आपका कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो जो लोग अपना अब पहले भर दिए थे कि हमें चेंज करना, और अगर वो अब सोचते हैं कि हमें चेंज नहीं करना है, तो वो लोग दोस्तों आप क्या कीजिए, भर दीजिए, जो भर दिए हैं तो कोई दिक्कत नहीं है।
आप जो है इंटरव्यू के लिए नहीं जाइएगा तो आपको कोई परेशानी नहीं आएगा। यहाँ पर आप डिटेल में देख सकते हैं कि फलस्वरूप ऐसे उम्मीदवार का नामांकन उसके द्वारा सभी शर्तों को पूरा करने के अतिरिक्त है ना संबंध जिले के मेधा क्रम में उनके ऊपर उम्मीदवारों की उपस्थिति के परिणाम स्वरूप खाली स्थान उपलब्ध रहने पर निर्भर होगा निर्भर होगा। यानी अगर खाली स्थान रहेगा तभी आपका एडमिशन होगा। जैसे मान लीजिए कि आपका 25 तारीख तक ही 25 तारीख तक के इंटरव्यू में ही अगर सारा आपका क्या हो जाए, सीट भर जाए तो 26 तारीख वाले का इंटरव्यू नहीं होगा, यानी कि उनका कैंसिल कर दिया जाएगा। यहाँ पर आपका क्लियरली जो है यहाँ पर आपका बोला या अगर कोई उम्मीदवार स्वयं उपस्थित नहीं होगा अथवा निर्धारित है ना समक्ष पदाधिकारी द्वारा निर्गत प्रमाण पत्र है ना दस्तावेज प्रस्तुत नहीं करेगा अथवा अन्य आहारता नहीं रखता है। दोस्तों आपको बता दें कि आपको स्वयं उपस्थित होना है और जितना डॉक्यूमेंट यहाँ पर बोला जाएगा वो सारा डॉक्यूमेंट आपको लेकर जाना ही जाना है। इसके बारे में एक स्पेशल वीडियो बना चुके हैं, अगर नहीं देखें तो आप देख लीजिए, या नहीं तो आप डिटेल जानकारी चाहते हैं तो इसके लिए आप जो है कमेंट में लिख दीजिए कि सर क्या क्या डॉक्यूमेंट लेके जाना है, एक वीडियो बना दी तो वहाँ पर आपका जो है एक स्पेशल वीडियो बना देंगे जिसमें आपको सारा डॉक्यूमेंट हम वन बाय वन करके समझा देंगे। तो वो सारा डॉक्यूमेंट आप तैयार रखिएगा और वो, वो लेकर के जाइएगा, नहीं तो आप देख सकते हैं प्रमाण पत्र अगर नहीं रहेगा तो वहाँ पर आपका अर्हता जो है घोषित कर दिया जाएगा अथवा डॉक्टरी जांच में अयोग्य पाया जाता है तो ऐसे उम्मीदवार की जो आपका उम्मीदवारी है स्वयं रद्द हो जाएगी। तो डॉक्टरी जांच क्या होगा, आपका सिंपल डॉक्टरी जांच होगा, कलर वलर पहचानने के लिए वहाँ पर जो है बोला जाएगा, कोई बड़ा सा डॉक्टरी जांच इसमें नहीं होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं। अगला जो आपका जानकारी दिया गया है बोल रहा है कि उम्मीदवार को नामांकन हेतु है ना चयनित होने के लिए विवरण पुस्तिका में अंकित सभी प्रावधानों को संतुष्ट करना होगा, यानी कि जितना भी शर्त है सभी शर्त को दोस्तों आप लोगों को मानना पड़ेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं अगला जो पाँच नंबर बताया गया, यदि निर्धारित काउंसलिंग के आधार पर आपका जो है सीट आवंटन प्रक्रिया पूरा नहीं हो सकेगी तो उसके अगले दिन पूरा करने के लिए संबंधित अभ्यर्थी को रुकना रुकना होगा। अब दोस्तों आपको बता दें कि जिसका भी तेईस तारीख को आपका मान लीजिए कि काउंसलिंग होने वाला है, पाँच नंबर आपको क्या समझाना चाहता है ये आपको बता दें सिंपल अगर अपनी भाषा में तो बता दें कि जैसे मान लीजिए कि कोई स्टूडेंट है उसको तेईस तारीख को बुलाया गया है, तेईस तारीख को बुलाया गया और तेईस तारीख को दोस्तों मान लीजिए कि एक हज़ार स्टूडेंट को बुलाया गया था। तो यहाँ पर पाँच नंबर में आपको यही बोला गया पाँच के क में कि अगर आप तेईस तारीख को जाते हैं और स्टूडेंट की संख्या एक हज़ार है, बहुत अधिक संख्या में स्टूडेंट है, स्टूडेंट दोस्तों बहुत अधिक संख्या में, और ऐसा हुआ कि मान लीजिए कि एक हज़ार का उस दिन काउंसलिंग लेना संभव नहीं हुआ, आठ सौ में ही टाइम जो है आपका ख़त्म हो गया, तो दो सौ स्टूडेंट को उस स्थिति में वहाँ पर आपको वेट करना होगा अगले दिन का चौबीस तारीख का। तो ऐसा कि नहीं आप तेईस तारीख को ही आ जाएंगे तो चौबीस तारीख को आपका हो जाएगा।
यही बात आपको जो है बताया गया। तो ये आप पहले आप जान लीजिए तो कोई दिक्कत आपका जो है नहीं होगा। ये पहले आपको जो है यहाँ पर आपको सूचित कर दिया गया है। आगे आपको यहाँ पर आप जो बोला जा रहा है वो महत्वपूर्ण, यदि निर्धारित तिथि है ना से पहले ही सीट भर जाती है, निर्धारित तिथि से पहले ही, जैसे मान लीजिए कि किसी स्टूडेंट का अट्ठाईस तारीख को काउंसलिंग है, किसी स्टूडेंट का अट्ठाईस तारीख को काउंसलिंग है और अगर दोस्तों आपका छब्बीस तारीख या फिर सत्ताईस तारीख को ही सीट भर जाती है तो आपका जो है इंटरव्यू यानी कि एडमिशन नहीं होगा, क्योंकि सत्ताईस तारीख को ही सीट क्या हो गया था, बढ़ गया था। यही आपका इसमें समझाने की जो है कोशिश किया गया है। अगला आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो वेबसाइट पर आपका मेगा सूची जारी किया गया उसके बारे में दिया गया है। सात नंबर आप देख सकते हैं कि जो इसमें एडमिशन लेने लेंगे, इसमें एडमिशन लेने के लिए वही आपका दोस्तों मानना है, जो लोग विलिंगनेस फिल किए थे उसी लोगों को इसमें जो है एडमिशन लेने का जो है यहाँ पर जो है मौका दिया गया है। और इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो आपका आठ नंबर है उसमें दोस्तों आपको बताया जा रहा है ये जिलावार आपको जो है सभी विभिन्न स्थानों में उपलब्ध रिक्तियों की पाठ्यक्रम है ना, पाठ्यक्रमवार आरक्षण कोटि अद्यतन संख्या साक्षात्कार के समय देखी जा सकती है। मतलब आप अगर एससी से आते हैं तो वहाँ पर आपका एससी का प्रमाण पत्र आपको जो है दिखाना होगा, यानी कि जो आपका कास्ट सर्टिफिकेट है सारा वहाँ पर आपको क्या करना होगा, दिखाना होगा। नहीं तो आप एक बात तो यहाँ पर आपको क्लियरली बता दें कि बिना आपका जो है एक भी सर्टिफिकेट अगर दोस्तों आपका कम रहा तो आपका काउंसलिंग संभव नहीं होगा, या नहीं तो दोस्तों आपका एडमिशन नहीं हो पाएगा। इसीलिए आपका डॉक्यूमेंट तो दोस्तों क्या है पूरा जो है रहना ज़रूरी है। यहाँ पर आपको ये तो आपको हंड्रेड परसेंट ये मानना होगा और ये डॉक्यूमेंट आपको समझना होगा। तो यहाँ पर आपका जो है दस नंबर जो आपको जो महत्वपूर्ण है ये सब आपका आपके लिए उतना महत्वपूर्ण जो है नहीं है। जो भी भूमिदाता सबका इसमें दिया गया, जो भी भूमिदाता है मतलब किसी न किसी कॉलेज में अपना भूमि दान किए हैं, जैसे आप देख सकते हो भूमि दाता कोटा, जो भी जिसके गार्जियन या फिर जिसके पूर्वज किसी भी कॉलेज में अपना भूमि दान किए तो उस लोगों के लिए है कि उन लोगों को भी दोस्तों काउंसलिंग के लिए जाना ही पड़ेगा, यही आपका भी बोला गया है। दस नंबर यहाँ पर आपको बोला जा रहा है कि डॉक्यूमेंट के बारे में, तो डॉक्यूमेंट के बारे में हम एक स्पेशल वीडियो बना भी चुके हैं, वहाँ अगर नहीं देखे हैं तो आप कमेंट में लिख दीजिए, तो हम फिर से एक स्पेशल वीडियो आपके लिए बना देंगे कि डॉक्यूमेंट में क्या-क्या ले जाना है सारा। अभी इसमें बोलेंगे तो आपका बहुत ही लंबा क्या हो जाएगा, वीडियो बन जाएगा। इसमें आपका जो है इतना सारा डिटेल जानकारी जो है आपके लिए दिया गया है, ये आप देख सकते हैं। ग्यारह नंबर में दोस्तों यही समझाया गया है कि जिस लोगों का यूआर में आ गया है या अनरिवाइज्ड में आ गया है, मान लीजिए अनरिवाइज्ड में भी Roll no शो कर रहा है और आपके एससी कोटा से हैं आप, तो एससी में भी Roll no शो कर रहा है, आपका Roll no शो कर रहा है, दो दो जगह पे शो कर रहा है, तो आपको अनरिवाइज्ड वाला दिन ही जाना बेहतर होगा। यही सब आपका सिंपल सिंपल जानकारी क्या किया गया है इसमें समझाया गया है। तो दोस्तों इस वीडियो में हम आप लोगों को डिटेल समझाने की कोशिश किया। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और किसी भी चीज़ का दोस्तों आपको अभी भी कोई प्रॉब्लम है, कोई भी दिक्कत है तो आप कमेंट में वो लिख सकते हैं, हम रिप्लाई देने का हंड्रेड परसेंट जो है कोशिश करेंगे और रिप्लाई देंगे ही। ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही। आशा करते हैं कि वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों आगे आने वाला जितना भी नोटिफिकेशन होगा, जानकारी होगा, इस चैनल के माध्यम से आपको हंड्रेड परसेंट सही सही जानकारी टाइम टू टाइम मिलता रहेगा।